नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में महिलाओं के लिए karwa chauth के व्रत का महत्व बहुत अधिक होता है। यह व्रत महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना से रखती है। शास्त्रों में कहा गया है कि पतिव्रता स्त्री के द्वारा जो भी व्रत किए जाते हैं वह कभी निष्फल नहीं होते हैं, अर्थात उन्हें उसका फल अवश्य ही प्राप्त होता है। karwa chauth के दिन महिलाएं दिन भर निर्जला रहकर रात्रि में चंद्रमा के दर्शन करके अपने पति के हाथ से जलपान करके व्रत का समापन करती है। दिन भर किए हुए अन्न और जल के त्याग से प्रसन्न होकर मां पार्वती उस स्त्री को सदा सुहागिन रहने का आशीर्वाद प्रदान करती है। इसीलिए karwa chauth का पतिव्रता नारियों के लिए बहुत अधिक महत्व होता है। इस बार karwa chauth का व्रत तेरह अक्टूबर को गुरुवार के दिन रखा जाएगा। भगवान shri krishna कहते हैं, प्रत्येक मनुष्य को किसी भी व्रत का पालन शास्त्रों में बताई गई विधि के अनुसार ही करना चाहिए, अन्यथा वह व्रत व्यर्थ हो जाता है। इसीलिए स्त्रियों को karwa chauth का व्रत रखते समय शास्त्रों में बताए गए नियमों का पालन अवश्य ही करना चाहिए, तभी उन्हें इस व्रत का उत्तम फल प्राप्त होगा। अक्सर महिलाएं karwa chauth के व्रत के दौरान कुछ गलतियां करती है, जिस कारण से उनके व्रत का खंडन हो जाता है अथवा उन्हें उनके व्रत का कोई फल नहीं मिलता है। इसीलिए आज हम जानेंगे शास्त्रों में बताए गए karwa chauth के व्रत के महत्वपूर्ण नियम और जानेंगे वह कौन सी स्त्रियां हैं जिन्हें karwa chauth का व्रत कभी नहीं रखना चाहिए। सबसे पहली बात, karwa chauth के इस विशेष दिन में हर महिला को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दिन सफेद या काला रंग न पहने। सुहागिन महिलाओं के लिए ये रंग पूरी तरह से अशुभ होते हैं। इस दिन जहां तक हो सके लाल या पीला रंग ही धारण करें। karwa chauth के दिन महिलाओं को दूसरी स्त्री का श्रृंगार का सामान इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ऐसा करना अशुभ होता है। साथ ही खुद का श्रृंगार का सामान भी अन्य स्त्रियों को नहीं देना चाहिए। दूसरी बात, karwa chauth के दिन सरगी लेने की परंपरा है। ऐसे में देर तक नहीं सोना चाहिए और सूर्योदय से पहले ही स्नान आदि कर लेना चाहिए। इसके अलावा दिन के समय भी नहीं सोना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार इन तीन महिलाओं को karwa chauth का व्रत नहीं रखना चाहिए। सबसे पहली है वह स्त्री जो बिना विवाह किए ही किसी पुरुष के साथ रह रही है, अर्थात यदि कोई स्त्री विवाह किए बिना ही किसी पुरुष के साथ संबंध रखती है तो ऐसी स्त्री को karwa chauth का व्रत भूल से भी नहीं रखना चाहिए। आजकल कई महिलाएं ऐसे अनैतिक रिश्ते बनाती है जिससे उनके चरित्र का नाश हो जाता है।
शास्त्रों के अनुसार ऐसी स्त्री के द्वारा रखे गए karwa chauth के व्रत का उन्हें कोई फल नहीं मिलता है, बल्कि उन्हें अशुभ परिणाम ही प्राप्त होते हैं। दूसरी है वह स्त्री जो विवाह के बाद भी किसी पराये पुरुष के साथ संबंध रखती है, अर्थात जो स्त्री एक पुरुष से विवाह करती है और विवाह के बाद किसी अन्य पुरुष के साथ शारीरिक संबंध बनाती है, तो ऐसी स्त्री को चरित्रहीन कहा गया है। ऐसी स्त्री के द्वारा रखे गए किसी भी व्रत का उसे कोई फल नहीं मिलता है। अगर ऐसी स्त्री karwa chauth का व्रत रखती है तो उसे मां पार्वती के क्रोध का ही सामना करना पड़ता है। karwa chauth का व्रत पति और पत्नी के पवित्र बंधन को दर्शाता है। यदि पति पत्नी का रिश्ता ही झूठ और फरेब की बुनियाद पर टिका हुआ है तो ऐसा रिश्ता कभी पवित्र माना नहीं जाता। इसीलिए केवल झूठ मूठ के दिखावे के लिए karwa chauth का व्रत ना रखे, अन्यथा इसके भयंकर दुष्परिणाम भोगने पड़ सकते हैं। तीसरी है गर्भवती महिलाएं। दोस्तों, वैसे तो शास्त्रों में गर्भवती महिलाओं को व्रत रखने की मनाही नहीं की गई है, लेकिन यह व्रत अत्यंत कठिन होता है और गर्भवती महिलाओं को व्रत के दौरान कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है और व्रत का खंडन भी हो सकता है। व्रत का खंडन होने से अच्छा है कि गर्भवती महिलाएं इस व्रत को ना रखें, क्योंकि व्रत का खंडन होना बहुत ही अशुभ माना जाता है। तो दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार इन तीन स्त्रियों को karwa chauth का व्रत नहीं रखना चाहिए। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना न भूले। कमेंट में जय shri krishna जरूर लिखे और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।